यमरा यमराज जी अपने उपदेश में यम किंकरों को बता रहे हैं श्रीमद् भागवत में, तस्मात् संकीर्तनं विष्णोर् जगन्मंगलमंहसां महतामपि कौरव्य विद्यैकांतिक निष्कृतम। ये बताते हैं कि हे पुत्रो, ये भगवान के हरिनाम जो है ये सारे दुनिया के पाप कर्मों से उत्पन्न होने वाले कलमश जो हैं उसको ख़त्म करके एक व्यक्ति के हृदय में सद्भावना को, भक्ति को जागृत करता है। तो शास्त्र बताते हैं कि हम सब के हृदय में भगवान परमात्मा रूप में, अंतर्यामी के रूप में विराजमान हैं, लेकिन हम अपने साधारण आंखों से उनको देख नहीं पाते हैं। जैसे एक काष्ठ के अंदर आग होता है जिसको हम आंखों से देख नहीं सकते हैं, लेकिन जब काष्ठ सूखा होता है, सूखा काष्ठ को जलाने, एक, एक मैच स्टिक लेकर जलाने से तभी उससे आग निकलता है। इस तरह हमारे शरीर भी एक काष्ठ के बराबर है, लेकिन सूखा काष्ठ का मतलब क्या है? पाप कृत्यों से मुक्त रहना। इसलिए प्रभुपाद ने चार नियमों की विधि दी। यह चार नियमों को पालन करने से और पाप कृत्यों से ऊपर उठकर रहने से और साथ साथ भगवत भक्ति में जुड़ने से धीरे धीरे भगवान जागृत हो जाते हैं एक भक्त के हृदय में। इसलिए दोनों को दिया है प्रभुपाद ने। आग जलाने के लिए हरे कृष्ण महामंत्र है, और ये एक काष्ठ को पानी से मुक्त रहना चाहिए, वो सूखा रहना चाहिए, इसलिए चार नियम दोनों दिया है। एक बार मेरे गुरु महाराज बोल रहे थे कि वैदिक संस्कृति में जब यज्ञ वगैरह होता था तो ब्राह्मण लोग मंत्र उच्चारण से आग जलाते थे अग्निकुंड में। हाँ। तो बता रहे थे कि वो उनके मुख से निकलने वाले मंत्र जो था उसमें ऐसे एक शक्ति था कि वो आग को जलाता था वो। इस तरह वो बोल, वो बोले महाराज, मेरे गुरु महाराज बोले कि जब हरे कृष्ण मंत्र को हम लेते हैं तभी हम सब हाथ ऊपर करते हैं, वो आग के समान है। हरे कृष्णा हरे कृष्णा राम राम राम। तो ये इधर से मंत्र निकलता है, इधर आग, ऐसे बोला उन्होंने। तो एक प्रवचन में ऐसे बोल रहे थे, क्योंकि ये भी यज्ञ है, करेक्ट ना? ये क्या यज्ञ है? संकीर्तन यज्ञ है, संकीर्तन यज्ञ। इस तरह हमारे हृदय में भी वो काष्ठ में निकलने वाली आग जैसे परमात्मा जी जो है, परमात्मा को जागृत करने के लिए महामंत्र करना चाहिए। और इसलिए लास्ट ऑफेंस बोला, दसवां ऑफेंस क्या बोला?
विषयाशक्तियों से मुक्त रहना। तो विषयाशक्तियों से मुक्त रहकर जो नाम जपता है ज़रूर उसके हृदय में भगवान जागृत हो जाते हैं। इतना ही नहीं, जब ये काष्ठ के अंदर से आग निकलता है वो काष्ठ को ही खत्म कर देता है पूरा। इस तरह ऐसा नहीं कि काष्ठ के अंदर आग बंधा गया है, आग बंधा नहीं गया है। जब आग आग जागृत होगा तभी काष्ठ ही खत्म हो जाएगा। इस तरह हमारे अंदर जो भी भौतिक प्रवृत्तियाँ हैं जिसके कारण हम इस दुनिया में पलते हैं, हमारे भौतिक प्रवृत्तियों को पोषण मिलता है। जन्म जन्म के बाद शरीर हम धारण करते हुए घूम घूमते हैं, घामते हैं इस दुनिया में। इस तरह भौतिक पदार्थों से बना हुआ यह शरीर जो है उसको परमात्मा जब जागृत होते हैं वो खत्म कर देते हैं। तो हमको पुनर्जन्म ही नहीं लेना पड़ता है, लेकिन भगवान की दिव्यता के अनुसार हमारा भी दिव्यता बढ़ जाता है, तभी हम भगवान के साथ आदान प्रदान कर सकते हैं। इस तरह भागवत में उदाहरण दिया है। इसलिए भक्तिमय जीवन में एक भक्त को गंभीरता चाहिए और भगवान को प्राप्त करने की एक, एक तरह का आतुरता चाहिए। तो प्रभुपाद जी बोलते हैं एक तात्पर्य में, जिस व्यक्ति के अंदर भगवान को प्राप्त करने की आतुरता नहीं है, वो तीव्रता से भक्ति नहीं करता है, तो भगवान भी उसके साथ आदान प्रदान नहीं करते हैं। तो भगवान के आदान प्रदान प्राप्त होने के लिए भक्त को भी एकाग्रत चित्त के साथ अपनी भक्ति में लगना पड़ेगा। और बाकी विविध डिस्ट्रैक्शन क्या बोलते हैं, डिस्ट्रैक्शन, डिस्ट्रैक्शंस, प्रलोभन मीन्स not प्रलोभन, प्रलोभन मीन्स अल्यूरमेंट। हाँ, विचलित is getting agitated. हाँ, विक्षेप, विक्षेप सही शब्द है, विक्षेप। तो सब विक्षेपों को बाजू में रखते हुए जो हरिनाम का जप करेगा ध्यानपूर्वक, उसको भगवान उसके हृदय में जागृत हो जाएँगे। और उसका लक्षण क्या है, कैसे पता चले किसके हृदय में भगवान जागृत हुए हैं, तो उसको पूर्ण संतुष्टि मिल जाएगा। उसको इस दुनिया में आकांक्षाएँ नहीं होंगी। जैसे ना शोचति, ये, ये पहला लक्षण है। और दूसरा लक्षण है, जितना साधारण बद्ध जीव माया के प्रलोभनों के पीछे भागते हैं, उतना वो भगवान के पीछे भागता है, वो उतना ही तेजी से भागता है। ये लोग तेजी से एक दिशा में भाग रहे हैं और वो दूसरी दिशा में भाग रहा है, वो भगवान की ओर। ये भी आकर्षण है। और तीसरा है, ऐसे ऐसे व्यक्ति को लगता है कि हम उतना भक्ति में गंभीर नहीं, और भी गंभीर बनना है। जैसे जड़ भरत थे, जड़ भरत कितने गंभीर थे भक्ति में, उनको लगा कि हम अभी सीरियस ही नहीं बने अभी तक, ऐसे उन, उनको लगा। तो इस तरह भगवान धीरे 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 एक भक्त को प्राप्त हो जाते हैं जो गंभीरता से हरिनाम को जपता है और विषय शक्तियों से मुक्त रहता है। और वो भगवान को प्रूव करता है कि हमें ज़रूर आपको प्राप्त करके ही बैठना है। बाकी कुछ विषयों के ऊपर जो आकर्षण है वो सुपरफिशियल है, ऊपर ही ऊपर ही है वो, उसको हम त्याग देंगे, आप हमको छोड़ो मत। इस तरह प्रार्थनात्मक भावना के साथ जो नाम जपते हैं उस भक्त के सब पाप कर्म के पूर्व फल जो हैं वो मिट जाते हैं और नया पाप नहीं करता हो, और इस तरह भगवान की ओर एकाग्रता के साथ अग्रसर होता है और वो हरिनाम के द्वारा ये सरल मार्ग के द्वारा भगवान को प्राप्त कर लेता है इस कलयुग में। हाँ? एतावान सांख्य योगाभ्याम स्वधर्म परिनिष्ठया जन्म लाभ पर पुंसाम अंते नारायण स्मृति। इस तरह सांख्य हो, योग हो, हाँ, किसी भी तरह का कर्म योग हो, ज्ञान योग हो, अष्टांग योग हो, जो भी हो, सब पथों का अंतिम लक्ष्य है अंते नारायण स्मृति। तो इसलिए अगर सब पथ का अंतिम लक्ष्य यही है तो हम तो ना, हम तो रोज जपते हैं, हाँ, तो सीधा ही भगवान का नाम हम पुकार लेते हैं। हम भगवान को ऐसे योग मार्ग ज्ञान मार्ग के समान हम नहीं जाते हैं, सीधा ही हरे कृष्ण बोल देते हैं। हाँ। एक, एक प्रवचन में परम एक महाराज जी गए थे, उनको लोगों ने बोला कि महाराज जी आप भी पंडाल में दो, दो शब्द बोल दीजिए बोला। उन्होंने बोला हरे कृष्णा बोल दिया उन्होंने। तो बोले इतना कम नहीं, थोड़ा पाँच मिनट बोलिए बोला उन्होंने। वो बोले पाँच मिनट बोलने के बदले इतना भी चल जाएगा बोला उन्होंने, क्योंकि महामंत्र किसी ने पकड़ लिया, बाकी कुछ नहीं चाहिए उसको। पकड़ कर रहो, छोड़ो मत, और ध्यान से सुनते रहो, सुनते रहो, हम अपने आप में परिवर्तन देख पाएंगे। हरिनाम प्रभु की। Let's offer our humble.